नमस्कार दोस्तों, DIGVIJAY SharmaAcademy में आपका स्वागत है। आज हम Ultimate Vocab Practice का एटीन्थ सेशन करने वाले हैं। जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं, इसमें हम 10 वन वर्ड Substitution, 10 idiom phrases, synonym antonyms के 10-10 क्वेश्चंस करते हैं। तो इसमें अच्छी क्वालिटी के SSC के प्रीवियस ईयर exams में जो Vocab पूछी गई है वो यहाँ पर हम टेस्ट सा हो जाएगा आपका उसका, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, वन वर्ड Substitution से स्टार्ट करते हैं। The state of being in short supply, तो किसी चीज़ की कमी पड़ रही है, सप्लाई कम है, तो उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं स्कारसिटी। ऑप्शन सी इसका आंसर होने वाला है। प्लेथोरा का मतलब होता है जो अच्छे खासे अमाउंट में है, ठीक है, इन गुड अमाउंट। मेरिएड, ये दूसरा ऑप्शन जो दे रखा है, इसका मतलब भी सेम ही होता है, जो अच्छी क्वांटिटी में अवेलेबल है। प्रोफ्यूजन का भी मतलब सेम होता है, ठीक है। तो ये तीनों इसके एक तरीके से अपोजिट है। स्कारसिटी होता है आपके जब शॉर्ट सप्लाई में है कोई चीज़। A person who lives outside his native country, जो पर्सन अपनी नेटिव कंट्री जहाँ से वो बिलोंग करता है उससे दूसरी कंट्री में रहता है, तो उसको क्या बोलते हैं हम? तो इंडिजिनस वो होता है जो अपनी नेटिव कंट्री में ही रह रहा है, ओरिजिनल जिस कंट्री में वो पैदा हुआ है उसी में रह रहा है, तो वो इंडिजिनस हो जाता है। नेटल होता है, ये बर्थ से रिलेटेड कोई भी चीज़ होती है, ठीक है। ये आपने अगर, अ, सी डी पी पढ़ी होगी तो वहाँ पर ये देखने को मिला होगा नेटल, ठीक है। एक्सपेट्रिएट इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ये प्रीफिक्स आ रहा है एक्स, तो एक्स जब भी यूज़ करते हैं हम तो कोई चीज़ बाहर हो रहा है, ठीक है, एक्सटीरियर में यूज़ करते हैं, ठीक है। तो कोई बंदा अपनी कंट्री से बाहर हो रहा है तो उसे एक्सपेट्रिएट कहते हैं। इंट्रिंस-, इंट्रिंसिक होता है किसी का बेसिक नेचर, ठीक है। तो कोई अगर बेसिक नेचर किसी का है, कोई इंट्रोवर्ट है, एक्सट्रोवर्ट है, कोई बात कर लेता है, कोई नहीं कर पाता है, ठीक है, तो ये उसका बेसिक नेचर होगा, वो उसकी इंट्रिंसिक क्वालिटी होगी, ठीक है। तो इंट्रिंसिक मतलब बेसिक नेचर होता है। आगे देखते हैं, have saliva dripping copiously from mouth, तो इसके लिए हम हिंदी में बोलते हैं लार टपकना किसी की, ठीक है। किसी को कोई चीज़ आपको ऐसा खाना दिख गया जिसको देखकर आपके मुंह में पानी आ रहा है, ठीक है, उसके लिए यहाँ पर इंग्लिश वर्ड यूज़ किया जाता है स्लॉबर, ठीक है, ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। अभी ये बाकी ऑप्शंस देख लेते हैं। कैस्केड का मतलब होता है वाटरफॉल, ठीक है, बहुत ज़्यादा अमाउंट में पानी जो गिरता है वाटरफॉल होते हैं, ठीक है। इनंडेट का मतलब होता है वाटर फिल, मतलब पानी किसी एरिया में भर गया है तो वो उसे इनंडेट कहते हैं। स्लूस होता है जो हमारे डैम होते हैं उनके गेट होते हैं, ठीक है, तो इसको गेट को जब हम खोल देते हैं मतलब पानी डैम के अंदर आ जाता है, तो क्या है फ्लड कंट्रोल हो जाता है उससे, ठीक है। फ्लड का जो वाटर है वो डैम में चला जाता है, तो इससे फ्लड कंट्रोल होता है। तो फ्लड कंट्रोल करने के लिए जो गेट यूज़ करे जाते हैं इनको स्लूस कहा जाता है, ठीक है। एंग्री और bitter disagreement over fundamental issues, तो कोई डिसएग्रीमेंट है, ठीक है, किसी में आप एग्री नहीं कर रहे हैं, तो उसके लिए वर्ड क्या होगा ये बताना है। अकॉर्ड का मतलब एग्रीमेंट होता है, ये जस्ट इसका अपोजिट है। इसका अपोजिट होता है एक डिस्कॉर्ड, वो इसका आंसर हो जाता है लेकिन ऑप्शन में दिया नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शंस में से ये वाला आंसर जो है ऑप्शन बी इसका आंसर है स्ट्राइफ। स्ट्राइफ का मतलब डिसएग्रीमेंट होता है। एमिटी का मतलब होता है गुड रिले-, गुड रिलेशन, ठीक है, किसी के साथ आपके रिलेशन अच्छे हैं तो वो आपके साथ एमिटी में है।
ठीक है। एफिनिटी का मतलब आप किसी को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं तो ये वो फीलिंग एफिनिटी कहलाती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये रेयर वर्ड है थोड़ा, स्ट्राइफ, इसका मतलब डिसएग्रीमेंट है। यहाँ पर देखिए हम यही रेयर वर्ड हमको याद करने हैं। आपको ये जो playlist है इसको बार बार देखना है, ये एटीन्थ सेशन है तो बार बार देखना है आपको, ये रटने की ज़रूरत नहीं है, बार बार आप सुनेंगे तो आपके दिमाग में ये आ जाएगा, मेमोरी में याद रहेगा और ऑप्शन आप एग्जाम में टिक कर पाएंगे। आगे देखते हैं, एन ओपिनियन और conclusion formed on the basis of incomplete information. तो आपके पास इन्फॉर्मेशन पूरी नहीं है तब भी आप कंक्लूजन निकाल ले रहे हैं, ठीक है, गैस कर रहे हैं, मतलब तुक्का मार रहे हैं आप, तो इसको क्या बोलते हैं ये देखते हैं। तो इसके लिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन होता है कंजेक्चर, ठीक है, प्रूफ तो सबूत होता है। अब देखिए ये दो दो चीज़ होती है, क्लिंचर और, और होता है एवरमेंट। तो एवरमेंट होता है स्टेटमेंट जो कोर्ट में वकील बोलते हैं, ठीक है, लॉयर्स जो स्टेटमेंट्स देते हैं अपने अपने उसमें सपोर्ट में, तो उसको बोलते हैं एवरमेंट। क्लिंचर ऐसा स्टेटमेंट होता है जिससे क्या है, पूरा जो केस है वो जो लॉयर बोल रहा है उसके फेवर में आ जाता है, ठीक है, तो ये फाइनल स्टेटमेंट हो जाता है। तो क्लिंच करना भी मतलब होता है जीतना, विन, ठीक है। तो क्लिंचर है होता क्या है, फाइनल स्टेटमेंट, जिससे क्या है वो पूरा केस जीत जाएगा एक तरीके से, ठीक है ना। कंजेक्चर ये आपका हो जाएगा बिना इंफॉर्मेशन के कोई भी कंक्लूजन निकालना, ठीक है, तुक्का मारना। प्रोडक्शन और exemption from something specially an obligation और पेनल्टी। तो किसी ऑब्लिगेशन या पेनल्टी से आपको अगर प्रोटेक्शन मिल रही है तो उसको हम बोलते हैं इम्यूनिटी, ठीक है। इम्यूनिटी जैसे बीमारी से बचने को भी इम्यूनिटी कहा जाता है, उसी तरह से किसी आपको पेनल्टी से अगर प्रोटेक्शन मिल रही है तो वो भी इम्यूनिटी हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, कास्टिगेशन होता है किसी को पनिश करना, टू पनिश, पनिश करना या बहुत बुरी तरह बात करना किसी के साथ, ठीक है, डांटना किसी को। पेनेंस होता है खुद को पनिशमेंट देना, सेल्फ पनिशमेंट, ठीक है। ऑस्ट्रेसिज्म होता है किसी को सोसाइटी से बाहर निकाल देना। जैसे पुरानी मूवीज़ में देखा होगा आपने, सरपंच जो होता था वो सज़ा में ऐसे बोल देता था कि इनको सोसाइटी से बाहर निकाला जाता है, ठीक है। तो सोसाइटी से बाहर निकालने को बोलते हैं ऑस्ट्रेसिज्म, ठीक है। पीनेंस सेल्फ पनिशमेंट हो जाएगा और कास्टिगेशन किसी को पनिश करना या फिर बुरी तरह बात करना उसके साथ, ठीक है। The ability to make good judgments and take quick decision, तो अच्छे डिसीजन लेना, जजमेंट लेना और बहुत जल्दी आप कोई डिसीजन ले लेते हैं तो उस एबिलिटी को कहा जाता है एक्यूमेन, ठीक है। अब ये बाकी वर्ड्स देख लेते हैं। प्योर प्योरिलिटी, ये इसको कहते हैं चाइल्डिश बिहेवियर। तो ये एक तरीके से अपोजिट हो जाएगा, जो मैच्योर बंदा होगा वो अच्छे डिसीजन ले पाएगा अच्छे कम टाइम में, ठीक है। जो प्योरिलिटी होता है ये ऐसी क्वालिटी होती है जब आप चाइल्डिश बिहेवियर है, ठीक है, आप डिसीजन आसानी से नहीं ले पाते हैं। स्ट्यूपर क्या होता है, ये ऐसी कंडीशन है जिसमें आप सही से डिसीजन नहीं ले पाते हैं। जैसे अगर आप एंग्री हैं तो आप सही डिसीजन नहीं ले पाएंगे, या फिर आपके कोई एक्सीडेंट हुआ है या इमोशनल इम्बैलेंस चल रहा है दिमाग में, ठीक है, कुछ भी।
इमोशनल प्रॉब्लम है कोई भी, तो आप सही डिसीजन लेने के कंडीशन में नहीं है, ठीक है। तो स्टूपर ऐसी कंडीशन है जब आप सही डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। तो अक्यूमन ऐसी क्वालिटी होती है जब आप कम टाइम में अच्छे डिसीजन ले लेते हैं, ठीक है, ऐसी एबिलिटी को कहते हैं acumen. A high degree of skill, तो किसी काम में आपका जो स्किल है वो बहुत अच्छा है तो उसको हम कहते हैं प्रोफिशिएंसी, ठीक है। अब देखिए ये अड्रॉइट जो होता है ये भी क्या होता है, एक वर्ड स्किल्ड के लिए यूज़ किया जाता है अड्रॉइट खाली, ठीक है, लेकिन इसके आगे ये प्रीफिक्स लग गया है मेल, एम ए एल, तो ये जहाँ भी लग जाता है तो ये हिंदी में जैसे हमारा दुर शब्द यूज़ किया जाता है उपसर्ग, ठीक है, तो ये बुरा कर देता है, दुर्व्यवहार मतलब बुरा व्यवहार, उसी तरह मेल एड्रॉइट हो जाएगा कि स्किल उसकी अच्छी नहीं है, ठीक है। अमेच्योर का मतलब भी यही होता है कोई किसी काम में नया है तो उसकी स्किल उतनी अच्छी नहीं होगी। गॉकीनेस का भी मतलब ये सिमिलर होता है, इन तीनों का लगभग सिमिलर मीनिंग है। यहाँ बैड स्किल्ड होगा, ठीक है, मेल मतलब बैड होता है तो बैड स्किल्ड, अच्छी स्किल नहीं होगी उसमें, ठीक है। गॉकीनेस का भी मतलब यही होता है, स्किल अच्छी नहीं है, क्लमजी कह सकते हैं, क्लमजी या ऑकवर्ड, ये इसके सिनोनिम हो जाएंगे गॉकी के, ठीक है, ऑकवर्ड लिखा है ये। तो इन तीनों का मतलब यही है, स्किल अच्छी नहीं है। आगे देखते हैं एन अर्जेंट नीड और डिमांड, ठीक है, किसी चीज़ की डिमांड तुरंत चाहिए, अर्जेंट नीड है उसकी, तो उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं, इमरजेंसी भी यूज़ करते हैं, इमरजेंसी में कोई चीज़ चाहिए तो उसी से सिमिलर है ये एक्सीजेंसी, ठीक है, ये इसका आंसर है। अभी बाकी वर्ड्स देखते हैं। विंडिकेशन का मतलब होता है आपके ऊपर कोई ब्लेम लगाया गया है तो उस ब्लेम को आप हटाना चाहेंगे, ठीक है, तो जब आप उसको हटा देते हैं तो उसको विंडिकेशन कहते हैं। सेटिएटिव होता है सेटिस्फाइड, किसी चीज़ से आप सेटिस्फाइड हैं, ठीक है। रीड्रेस, जैसे कि शब्द से पता चल रहा है दोबारा ड्रेस करना, तो जब हम दोबारा ड्रेस कब करते हैं, जब हम किसी चीज़ को करेक्ट करना चाहते हैं, ठीक है, तो रीड्रेस का मतलब होता है किसी चीज़ को करेक्ट करना, to correct something. Believe in and follow the practices of, तो किसी को फॉलो करने के लिए एक वर्ड यूज़ किया जाता है एधेयर, तो अगर ऐसे लिखा है यही आंसर हो जाएगा इसका option D. I adhere to Hinduism, तो वो हिंदुइज्म को फॉलो करता है, ठीक है। एथिस्ट होता है जो किसी भी भगवान को नहीं मानता, ठीक है, भगवान को नहीं मानता है, उसका मानना है कोई गॉड नहीं होता है, ठीक है। पेगैन होता है ऐसा बंदा जो मेजर जो हमारे रिलीजन है उनको नहीं मानता है, मेजर रिलीजन्स जो चलते हैं हिंदुइज्म, इस्लाम वगैरह, क्रिश्चियनिटी, इनको नहीं मानता है, उसको पेगैन कहा जाता है। रेयर वर्ड है थोड़ा सा ये। एग्नोस्टिक का मतलब क्या होता है, अब देखिए दो होते हैं लोग, एक का मानना होता है कि भगवान होता है, एक का होता है नहीं होता है, ठीक है, भगवान होता है या नहीं होता है। एग्नोस्टिक वो लोग होते हैं जो कंफ्यूज्ड हैं कि होता है या नहीं होता है, ठीक है, कंफ्यूज्ड होते हैं ये भगवान, ये गॉड की एग्जिस्टेंस में, ठीक है।
तो ये एधेयर मतलब होता है कि फॉलो करने के लिए ये एक अलग वर्ड है कि किसी को फॉलो करते हैं तो आई अधेयर टू, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ से हमारे सिनोनियम स्टार्ट होते हैं। तो ऑब्स्टेकल ये इजी है, ऑब्स्टेकल का मतलब होता है रुकावट, तो बैरियर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी ऑप्शंस इजी हैं, ये आपको पता होंगे। पेंसिव का मतलब होता है किसी बारे में आप डीप थिंकिंग कर रहे हैं, बहुत गहरी सो गहरी तरीके से सोच रहे हैं, ठीक है। इसके लिए एक और वर्ड यूज़ किया जाता है रिफ्लेक्टिव, ठीक है। बाकी ऑप्शन देख लेते हैं। तो जो स्पाइटफुल होता है, स्पाइटफुल के लिए वर्ड यूज़ किया जाता है क्रूअल, ठीक है। स्पॉन्टेनियस होता है जब आप बिना सोचे एकदम से किसी आंसर को दे देते हैं, जैसे कोई भी काम बिना बहुत जल्दी कर देते हैं, ठीक है, बिना सोचे, उसे स्पॉन्टेनियस कहा जाता है, ठीक है। ट्रेजिक का मतलब होता है बहुत ज़्यादा ही सैड होना, ठीक है, ऐसी सिचुएशन है बहुत ज़्यादा सैड है। परप्लेक्स का मतलब होता है कंफ्यूज हो जाना, ठीक है, आपके पास ऐसे ऑप्शंस आ गए, आप कंफ्यूज हो गए क्या करना है, ठीक है। तो ऑप्शन देखते हैं, तो बी विल्डर जो होता है ये भी इसका सिनोनियम वर्ड है, इसका मतलब भी यही होता है कंफ्यूज हो जाना। डिसीव का मतलब आपको धोखा हो गया है, जैसे जो जादूगर होता है वो आपको डिसीव कर लेता है, आपको पता नहीं चलता है क्या हो रहा है, ठीक है। कॉम्प्लेक्स ये सिंपल का अपोजिट होता है, सिंपल कॉम्प्लेक्स, ठीक है, सरप्राइज पता होगा आपको। प्रिकेरियस का मतलब होता है डेंजरस सिचुएशन, ठीक है, डेंजरस इसका हो जाएगा सिनोनियम। एबंडेंट होता है जो गुड क्वांटिटी में है, गुड अच्छी खासी क्वांटिटी में है कोई, तो उसे अबेंडेंट कहा जाता है, ठीक है। स्कारसिटी का एक तरीके से ये अपोजिट हो जाएगा, हमने स्कारसिटी पढ़ा है जो शॉर्ट सप्लाई में होता है, ठीक है। प्री मेच्योर जो मेच्योर नहीं हुआ है। प्रीवेलेंट होता है जो आपको लग रहा था जो होने ही वाला है, ठीक है। प्रीवेलेंट जो जिसको जो आपको लग रहा था कि ये चीज़ होने ही वाली है, अबाउट टू हैपन, ठीक है। अब जो चीज़ होने वाली है तो वो हमारी रेयर, अनयूजुअल या डिफरेंट नहीं होगी, वो कॉमन होगी। जो सबको लग रहा है होने वाली है वही हो रही है, तो वो क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगी। तो प्रीवेलेंट का ऑप्शंस में से यहाँ पर बेस्ट जो ऑप्शन होगा वो कॉमन हो जाएगा सिनोनियम। रैम्पेंट, तो ये देखिए रैम्पेंट फ्लड्स के साथ यूज किया जाता है, फ्लड वॉज रैम्पेंट, इसका मतलब क्या है, बाढ़ जो आ रही थी वो इतनी तेजी से आ रही थी, उसके सामने कोई भी आ रहा था उसको उड़ा दे रही थी, ठीक है। इसको रैम्पेंट का मतलब होता है इसका कंट्रोल करना जिसको मुश्किल है, difficult to control, difficult to control, ठीक है, कंट्रोल करना मुश्किल है। तो ऑप्शन अगर देखते हैं तो जेंटल, रेयर, लिमिटेड, ये यहाँ पर ऑप्शन नहीं होंगे। एक्सेसिव इसका हो सकता है, एक्सेसिव का मतलब होता है जो बहुत ज़्यादा अमाउंट में है कोई चीज़, ठीक है। तो फ्लड कंट्रोल से बाहर तब होता है जब उसका अमाउंट वाटर का बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो हमें यहाँ ऑप्शन जब एमसीक्यू होते हैं तो उसमें बेस्ट ऑप्शन चुनना होता है, तो यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन हमारा ऑप्शन ए होगा, ठीक है।
रिनाउन का मतलब होता है फेमस, ठीक है, कोई बहुत ज़्यादा फेमस है। तो ऑप्शन देखते हैं तो ऑब्सक्योरिटी, विजडम, ये तो ये फेम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन सी जो है फेम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑब्सक्योरिटी होती है ये उसका उल्टा हो जाएगा, कोई ज़्यादा फेमस नहीं है, ठीक है, तो वो नॉट फेमस, ठीक है, नॉट फेमस हो जाएगा। यहाँ पर हमारा क्या है, इसका अपोजिट हो जाएगा, तो ऑब्सक्योरिटी का मतलब नॉट फेमस हो जाएगा। विजडम मतलब होता है नॉलेजफुल, कोई बंदा नॉलेजफुल है अगर, ठीक है, ठीक है। रेप्यूडिएट का मतलब क्या होता है? रेप्यूडिएट मतलब होता है किसी चीज़ को रिफ्यूज़ कर देना, मना कर देना, ठीक है, रिफ्यूज़ कर देना, मना कर देना। तो यहाँ ऑप्शन देखते हैं तो एनफोर्स, रिग्रेट, सैंक्शन, रिनाउंस। तो रिनाउंस जो है ये इसका सिमिलर मीनिंग होता है, ठीक है। रिनाउंस मतलब भी, रिनाउंस का मतलब होता है जब बॉस कह देता है एम्प्लॉय से कि अब आपकी ज़रूरत नहीं है, आप जा सकते हैं, ठीक है, तो उस उस प्रोसेस को भी रिनाउंस कहना करना कहते हैं, ठीक है। तो रिनाउंस का मतलब भी होता है कि किसी को किसी काम करने से मना कर देना, ठीक है। रेटिसेंट का मतलब होता है साइलेंट, ठीक है, साइलेंट होता है इसका मतलब। गैरुलस होता है टॉकेटिव, जो बहुत ज़्यादा बात करता है, अननेसेसरी बात करता है जो बंदा, उसे गैरुलस कहते हैं, ठीक है। कॉन्फिडेंट आपको पता होगा, एक्सट्रोवर्ट जो सबसे बात कर लेते हैं, सोशल होते हैं काफ़ी। स्टेराइल का मतलब होता है आपका एक तरीके से फर्टाइल, ठीक है, लैंड स्टेराइल है मतलब उपजाऊ ज़मीन है। प्रोडक्टिव इसका सिनोनियम हो जाएगा, ठीक है। सॉर्डेड का मतलब होता है अनप्लेजेंट, ठीक है, कोई पसंद नहीं आता है, अनप्लेजेंट बंदा है, ऑनेस्ट नहीं है, करप्ट है, ठीक है, नॉट ऑनेस्ट या करप्ट है तो वो सॉर्डेड हो जाएगा। बैरन इसका अपोजिट हो जाएगा, बांझ बोलते हैं या बीहड़ बोलते हैं, ठीक है, तो ये बीहड़ जो होता है इसका अपोजिट हो जाए स्टेराइल का। प्योर तो आपको पता होगा। Bolt from the blue, idiom phrases यहाँ से स्टार्ट होते हैं हमारे। बोल्ट फ्रॉम द ब्लू, इसके सिमिलर एक और है idiom phrase out of the blue. तो कोई चीज़ अजीब सी नज़र आती है तो उसके लिए ये ईडियम फ्रेज यूज़ किया जाता है। तो ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा something sudden that happens unexpectedly, जिसके आपको एक्सपेक्टेशन नहीं थी ऐसा काम होता है तो उसको बोलते हैं आउट ऑफ द ब्लू या फिर bolt from the blue. Left handed compliment, तो देखिए राइट होता है सीधा, लेफ्ट होता है उल्टा, ठीक है। तो आपको कॉम्प्लीमेंट तो मिल रहा है लेकिन ऐसा कॉम्प्लीमेंट मिल रहा है जो कॉम्प्लीमेंट नहीं है, आपको क्या है, आपकी इंसल्ट हो रही है उसमें, ठीक है। लग रहा है कॉम्प्लीमेंट है, लग रहा है कि आपकी प्रेज हो रही है लेकिन आपकी इंसल्ट हो रही है, तो ऐसे कॉम्प्लीमेंट को कहते हैं हम लेफ्ट हैंडेड कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। इंसल्ट छुपी हुई है उस तारीफ में, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा इसका। लेफ्ट हैंडेड कॉम्प्लीमेंट ऐसा कॉम्प्लीमेंट है जिसमें उसकी बेइज्जती हो रही है, ठीक है। जैसे किसी को जीन्स है, ठीक है, श्रेडेड जीन्स जो हमारी रग्ड जीन्स होती हैं, फटी हुई जीन्स है, तो कोई किसी को पसंद नहीं आ रही, तो अगर वो ये कह रहा है कि कितनी अच्छी जीन्स है, तो वो क्या है, एक तरीके से उसकी इंसल्ट करना चाह रहा है और तारीफ लग रही है उसको, ठीक है। Put your best foot forward, तो ये सिंपल है, ठीक है। ऑप्शन देखते हैं, take care of, take care to dress well, walk very cautiously, try as hard as you can, ठीक है। तो put your best foot forward का मतलब होता है अपनी पूरी कोशिश करना, अपना हंड्रेड परसेंट देना। ऑप्शन सी इसका आंसर ये, try as hard as one can. As at snail's pace, तो पेस का मतलब स्पीड होता है, स्नेल्स पेस मतलब स्पीड आपकी बहुत कम है, बहुत काम धीरे धीरे कर रहे हैं आप, ठीक है। तो do something very slowly, option C इसका आंसर हो जाएगा। बीट अराउंड द बुश का मतलब होता है, ये सिंपल है, इधर उधर की बातें करना, मुद्दे की बात नहीं करना। तो ऑप्शन देखते हैं, तो avoid the topic, option D इसका आंसर हो जाएगा। अब पेन इन नेक, तो इससे सिमिलर हिंदी में भी होता है, सिर दर्द होना। तो कोई आपको बहुत इरिटेट करता है, परेशान करता है, तो वो उसको, उसके लिए ये इडियम फ्रेज यूज़ किया जाता है, ये pain in the neck, irritating. Make no headway, headway का मतलब होता है सामने की डायरेक्शन में, फॉरवर्ड डायरेक्शन में मोशन होना, ठीक है, मोशन इन फॉरवर्ड डायरेक्शन। तो हेडवे अगर नहीं है कोई, आप कोई हेडवे नहीं कर रहे हैं तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में मोशन नहीं कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है, आप प्रोग्रेस नहीं कर रहे हैं, वहीं के वहीं आप unable to progress ahead. Make short work of something, तो यहाँ अगर इसको पढ़ते हैं तो ऐसा लग रहा है किसी काम को कम कर देना, ठीक है। तो यहाँ पर दो ऑप्शन में कंफ्यूजन हो सकता है, रिड्यूस द साइज या फिर डिस्पोज ऑफ क्विकली, ठीक है। तो यहाँ पर ये साइज को रिड्यूस करना नहीं होगा, काम को आप छोटा नहीं कर रहे हैं, आप उसको इतना जल्दी कर रहे हैं कि आपको कम लग रहा है काम, ठीक है। तो डिस्पोज ऑफ क्विकली मतलब काम को आपने जल्दी खत्म कर दिया, डिस्पोज कर दिया। ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। इन अ नटशेल, नटशेल का मतलब होता है किसी चीज़ को आपने समराइज कर दिया है। नटशेल मूवीज़ के अपलोड होते हैं यूट्यूब पे, योगी बाबा करके चैनल है, ठीक है। तो वो पूरी मूवी को पंद्रह से बीस मिनट में बता देते हैं, ठीक है, कॉमेडी में। तो यहाँ पर ऑप्शन अगर देखते हैं तो एक्सप्रेस ब्रीफली, किसी चीज़ को समराइज करना, कम शब्दों में कहना, तो वो हो जाता है इन अ नटशेल, ठीक है। बी एन ओपन बुक, जिस तरीके से खुली किताब को हर कोई पढ़ लेता है, उसी तरह किसी इंसान को अगर हम कहते हैं कि वो एक ओपन बुक है, इसका मतलब उसके बारे में आप इजीली कुछ भी जान सकते हैं, ठीक है। One whom it is easy to know everything, ठीक है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। कैलेमिटी का मतलब होता है ये फ्लड या अर्थक्वेक होते हैं, उसके लिए यूज़ किया जाता है। ट्रेजेडी इसका हो जाएगा सिनोनियम। तो फेलियर सफरिंग, ये यहाँ पर एंटोनियम बताना है, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। एंटोनियम स्टार्ट हो गए। तो कैलेमिटी एक तरह से ट्रेजेडी होती है, सैड फीलिंग होती है, तो यहाँ पर हैप्पीनेस इसका अपोजिट हो जाएगा। होलसम का मतलब होता है हेल्दी, तो इसका अपोजिट बताना है pure, safe, healthy, impure. Option अगर देखते हैं तो इम्प्योर जो है ये इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि होलसम ये एक पॉजिटिव वर्ड है, ठीक है, हेल्दी। तो ऑप्शन देखते हैं तो ये इम्प्योर ही नेगेटिव वर्ड नजर आ रहा है, तो यही इसका आंसर हो जाएगा।
एरी का मतलब क्या होता है? एरी का मतलब होता है किसी चीज़ में हवा भरी है, एयर भरी है, ठीक है। तो वो तो उड़ रहा है, वो हवा भरी है, उसका मतलब उसके अंदर कुछ नहीं है, खाली है वो, ठीक है। तो वो क्या है, हल्का होगा। अगर हवा भरी है मतलब कुछ नहीं भरा है, तो इसका अपोजिट हो जाएगा स्टफी, कुछ भरा हुआ है उसमें, ठीक है। एरी का मतलब हल्का भी होता है, ये लाइट जो है इसका सिनोनियम हो जाएगा एक तरीके से। अगर कोई इंसान जो ज़्यादा टेंशन नहीं लेता है उसके लिए भी ये वर्ड यूज़ किया जाता है एरी, ठीक है। तो वो ज़्यादा सोच नहीं रहा क्योंकि उसके दिमाग में कुछ ज़्यादा भरा नहीं है, ठीक है। जिसके दिमाग में बहुत चीज़ें चल रही होंगी तो वो ज़्यादा टेंशन लेगा, ठीक है। तो एरी ऐसे इंसान के लिए भी यूज़ कर, करते हैं जो ज़्यादा टेंशन नहीं लेता है। तो यहाँ पर इसका अपोजिट स्टफी हो जाएगा। कन्वल्जन का मतलब क्या होता है? कन्वल्जन को हिंदी में दौरे पड़ना पड़ना कहते हैं, ठीक है। इंग्लिश में इसको सीजर भी कहा जाता है, ठीक है। दौ, दौरे पड़ रहे हैं तो दौरे पड़ते हैं तो क्या है, हाथ पैर आपके एकदम से क्रैम्प हो जाते हैं, हिलने लग जाते हैं, ठीक है। तो शेकिंग इसका सिमिलर हो जाएगा थोड़ा सा, ठीक है। तो हमें अपोजिट बताना है तो रेस्टफुल हो जाएगा जो रेस्ट में है, ठीक है। शेकिंग का उल्टा रेस्टफुल। स्क्वाल, अब देखिए ये थोड़ा सा रेयर वर्ड है, ठीक है। इसी तरीके के वर्ड्स आपको एग्जाम्स में देखने को मिलते हैं। तो मेन इसका मकसद ये है कि इस तरीके के वर्ड आपको कम से कम दिख तो जाएं, ठीक है। तो स्क्वॉल का मतलब स्टॉर्म, स्ट्रॉम होता है, ठीक है, स्टॉर्म होता है, आंधी तूफान। विंड इसका हो जाएगा सिनोनियम, तो अपोजिट इसका हो जाएगा पीस, ठीक है। स्टॉर्म का उल्टा पीस हो जाएगा, शांति, ठीक है। गलीबल ऐसा बंदा होता है जिसको बेवकूफ़ बनाना बहुत आसान होता है, ठीक है। तो इनोसेंट हो गया या सिली हो गया, नाइव हो गया। नाइव होता है किसी में, किसी प्रोफेशन में न्यू है कोई, ठीक है, तो उसमें उसको क्या उतनी जानकारी नहीं होगी उसकी, ठीक है, तो वो नाइव होगा, तो उसको भी बेवकूफ़ बनाना आसान होगा। लेकिन कोई अगर वाइज बंदा है, समझदार बंदा है, तो उसको बेवकूफ़ नहीं बना सकते हो आप, इसीलिए ये इसका अपोजिट हो जाएगा। गलेबल का अपोजिट वाइज हो जाएगा। गलेबल मतलब होता है कि जिसको बेवकूफ़ बनाना आसान है। सेलेस्टियल का मतलब होता है, अब जैसे अलग अलग हमारे प्लैनेट्स होते हैं तो वो क्या है, हमारे स्पेस में घूमते हैं, ठीक है। तो स्पेस से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं उन्हें सेलेस्टियल कहा जाता है, रिलेटेड टू स्पेस, ठीक है। तो सेलेस्टियल बॉडीज़ भी कहते हैं इनको, प्लैनेट्स को। तो इसके लिए वर्ड हेवनली यूज़ किया जाता है जो स्पेस के लिए। हेवनली इसका सिनोनियम हो जाएगा इसका, ठीक है। तो हेवनली का उल्टा अपोजिट हो जाएगा हेलिश, ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। मेलो, ये थोड़ा सा रेयर वर्ड है। मेलो का मतलब होता है इजी गोइंग, ठीक है, जो आराम से काम करता है अपना। इजी गोइंग इसका सिनोनिम हो जाएगा, मीनिंग हो जाएगा इसका, ठीक है। तो इजी गोइंग अगर है, कोई टेंशन नहीं लेता है, एकदम से परेशान नहीं होता है, तो वो क्या मेच्योर होगा बंदा, ठीक है। मेच्योर के लिए एक और वर्ड राइप यूज़ करते हैं, पका हुआ, ठीक है। तो अगर यहाँ ऑप्शन देखते हैं तो हार्श एक तरीके से अपोजिट हो जाएगा इसका। बेस्ट ऑप्शन यहाँ पर हमें चुनना है। हार्श कोई बंदा है एकदम से हार्श हो जा हो जा रहा है, रूड हो जा रहा है, इसका मतलब क्या है, वो इजी गोइंग नहीं है, इसका अपोजिट हो जाएगा इजी गोइंग का हार्श हो जाएगा अपोजिट।
मेलनकोली होता है सैड फीलिंग, ठीक है, फीलिंग ऑफ सैडनेस होता है मेलनकोली, तो सैडनेस का उल्टा हो जाएगा यहाँ पर चीयरफुल, हैप्पी, ठीक है, ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। अगला लास्ट हमारा ये वर्ड है डैंक। डैंक का मतलब होता है वेट होना, गीला होना, तो मॉइस्ट जो है इसका सिनोनियम हो जाएगा। सिनोनियम हमें बताना नहीं, हमें बताना है इसका एंटोनियम, तो ये हो जाएगा इसका अपोजिट ड्राई, ठीक है, ड्राई इसका हो जाएगा अपोजिट। यही आंसर है हमारा ऑप्शन ए। तो हमारे ये ईडीएम Ultimate Vocab Practice का एटीन्थ सेशन हमारा खत्म हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप ये PLAYLIST चेकआउट कर सकते हैं। 18 सेशन टोटल आपको मिलेंगे। इसको बार बार देखेंगे तो आपकी वोकैब काफ़ी अच्छी हो जाएगी और काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि आने वाले जो एग्ज़ाम है कोई भी आपका इंग्लिश जिसमें वोकैब आती है तो वो इससे हो सकता है। हम Aees prt की तैयारी करा रहे हैं तो आप उसकी, उसमें भी इंग्लिश आती है तो उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। अगर आप Aees prt की तैयारी कर रहे हैं और इंग्लिश को वोकैब के लिए आप ये देख सकते हैं। और अगर आप ग्रामर के एक हमने वीडियो बनाया है मैराथन वीडियो, ठीक है, इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो हमारे ग्रामर रूल्स हैं वो यहाँ पे कंपाइल किए गए हैं, तो आप इस वीडियो को भी देख सकते हैं, ठीक है। Ultimate Vocab Practice नाम की PLAYLIST को चेकआउट कर सकते हैं आप। Telegram channel DIGVIJAY SHARMA ACADEMY से जुड़ सकते हैं आप और एग्जाम की अपडेट्स के लिए। हमारे चैनल को आप SUBSCRIBE कर सकते हैं अगर आप Aees prt की तैयारी कर रहे हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में।